आप सभी को नमस्कार, आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे एक खास व्रत कथा जिसे समर्पित किया गया है भगवान शनी को यह व्रत कथा हर शनिवार को भगवान शनी की पूजा अर्चना के साथ की जाती है और इसका महत्व विशेश रूप से हिंदु धर्म में हो पर नौ ग्रहों में वाद विवाद हो गया यह विवाद इतना बढ़ा की आपस में भयंकर युद्ध की स्थिती बन गई निर्णय के लिए सभी देवता देवराज इंद्र के पास पहुँचे और बोले हे देवराज आपको निर्णय करना होगा की हम में से सबसे बरा कौ देवताओं का प्रश्न सुन इंद्र उल्जन में पर गए फिर उन्होंने सभी को प्रिथवी लोक में उज्जेनी नगरी में राजा विक्रमादित्य के पास चलने का सुझाव दिया उज्जेनी पहुँचकर जब देवताओं ने अपना प्रश्न राजा विक्रमादित्य से पूछा तो वह भी कुछ देर के लिए परेशान हो उठे क्योंकि सभी देवता अपनी-अपनी शक्तियों के कारण महान थे, किसी को भी छोटा या बरा कह देने से उनके क्रोध के प्रकोप से भयंकर हानी पहुँच सकती थी, अचानक राजा विक्रमा दित्य को एक उपाय सूझा और उन्होंने विभिन धातूओं सोना, चांदी, कांसा, तांबा, सीसा, रांगा, जस्ता, अभ्रक्व लोहे के नौ आसन बनवाए। धातूओं के गुणों के अनुसार सभी आसनों को एक दूसरे के पीछे रखवा कर उन्होंने सभी देवताओं को अपने-अपन सबसे पीछे आसन पर बैठने के कारण अपने को छोटा जानकर क्रोधित होकर कहा, हे राजन, तुमने मुझे सबसे पीछे बैठाकर मेरा आपमान किया है, तुम मेरी शक्तियों से परिचित नहीं हो, मैं तुम्हारा सर्वनाश कर दूँगा। अपने प्रकोप से पीरित किया है, अब तू भी मेरे प्रकोप से नहीं बचेगा, इसके बाद अन्य ग्रहों के देवता तो प्रसन्नता के साथ चले गए, परंतु शनिदेव बरे क्रोध के साथ वहां से विदा हुए। गोरे बहुत कीमती थे। गूमने पर उसे एक चरवाहा मिला, राजा ने उससे पानी मांगा, पानी पीकर राजा ने उस चरवाहे को अपनी अंगूठी दे दी और उससे रास्ता पूछ कर जंगल से निकल कर पास के नगर में चला गया। नगर पहुँच कर राजा एक सेठ की दुकान पर बैठ कर कुछ देर आराम किया। राजा के कुछ देर दुकान पर बैठने से सेठ जी की बहुत बिक्री हुई, सेठ ने राजा को भाग्यवान समझा और उसे अपने घर भोजन पर ले गया। सेठ के घर में सोने का एक हार खूंटी पर लटका हुआ था राजा को उस कमरे में छोर कर सेठ कुछ देर के लिए बाहर चला गया तभी एक आश्चर्य जनक घटना घटी राजा के देखते देखते सोने के उस हार को खूंटी निगल गई सेठ ने जब हार गायब देखा तो उसने चोरी का संदेह राजा पर किया और अपने नौकरों से कहा कि इस परदेशी को रस्सियों से बांध कर नगर के राजा के पास ले चलो राजा ने विक्रमादित्य से हार के बारे में पूछा तो उसने बताया कि खूंटी ने हार को निगल लिया इस पर राजा क्रोधित होकर चोरी करने के अपराद में विक्रमादित्य के हाथ पाउं काटने का आदेश दे दिया सैनिकों ने राजा विक्रमा दित्य के हाथ पाउं काट कर उसे सरक पर छोड़ दिया कुछ दिन बाद एक तेली उसे उठा कर अपने घर ले गया और उसे कोलभू पर बैठा दिया राजा आवाज दे कर बैलों को हांकता रहता इस तरह तेली का बैल चलता रहा और राजा को भोजन मिलता रहा शनी के प्रकोप की सारह साती पूरी होने पर वर्शा रतु प्रारंब हुई एक रात विक्रमा दित्य मेग मलहार गा रहा था तभी नगर की राजकुमारी मोहिनी रत पर सवार उस घर के पास से गुजरी उसने मलहार सुना तो उसे अच्छा लगा और दासी को भेज कर गाने वाले को बुला लाने को कहा दासी लोटकर राजकुमारी को अपंग राजा के बारे में सब कुछ बता दिया राजकुमारी उसके मेग मलहार से बहुत मोहित हुई और सब कुछ जानते हुए भी उसने अपंग राजा से विवाह करने का निश्चय किया राजकुमारी ने अपने माता-पिता से जब यह बात कही तो वह हैरान रह गए उन्होंने उसे बहुत समझाया पर राजकुमारी ने अपनी जिद नहीं छोरी और प्राण त्याग देने का निश्चय कर लिया आखिर कार राजा राणी को विवश होकर अपंग विक्रमादित्य से राजकुमारी का विवाह करना परा विवाह के बाद राजा विक्रमादित्य और राजकुमारी तेली के घर में रहने लगे उसी रात स्वप्न में शनिदेव ने राजा से कहा राजा तुमने मेरा प्रकोप देख लिया, मैंने तुम्हें अपने अपमान का दंड दिया है राजा ने शनिदेव से क्षमा करने को कहा और प्रार्थना की हे शनिदेव आपने जितना दुख मुझे दिया है अन्ने किसी को न देना शनिदेव ने कहा राजन मैं तुम्हारी प्रार्थना स्विकार करता हूँ जो कोई स्त्री पुरुष मेरी पूजा करेगा शनिवार को व्रत करके मेरी व्रत कथा सुनेगा उस पर मेरी अनुकमपा बनी रहेगी प्रातह काल राजा विक्रमादित्य की नींद खुली तो अपने हाथ पाव देखकर राजा को बहुत खोशी हुई उसने मन ही मन शनिदेव को प्रणाम किया राज कुमारी भी राजा के हाथ पाम सलामत देखकर आश्चर्य में डूब गई, तब राजा विक्रमा दित्य ने अपना परिचय देते हुए शनिदेव के प्रकोप की सारी कहानी सुनाई, इधर सेठ को जब इस बात का पता चला तो दोड़ता हुआ तेली के घर पहुँच भोजन करते समय वहाँ एक आश्चर्य घटना घटी, सबके देखते देखते उस खूंटी ने हार उगल दिया, सेठ जी ने अपनी बेटी का विवाह भी राजा के साथ कर दिया और बहुत से स्वर्ण आभूशन धन आदी देकर राजा को विदा किया, राजा विक्रमा दि पूरे राज्य में घोशना कराई कि शनिदेव सब देवों में सर्वश्रेष्ठ हैं, प्रत्येक स्त्री पुरुष, शनिवार को उनका व्रत करें और व्रत कथा अवश्य सुने, राजा विक्रमा दित्य की घोशना से शनिदेव बहुत प्रसन्न हुए, शनिवार का व्रत कथा सुनने के कारण सभी लोगों की मनो कामनाय शनिदेव की अनुकमपा से पूरी होने लगी, सभी लोग आनंद पूर्वक रहने लगे.